Hello everyone, welcome to electrical department. आज के सेशन में हम लोग यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी का नौवां लेक्चर देखेंगे। इसके पिछले वीडियोस में हमने आपको बताया था कि Discharge lamp क्या होता है और Incandescent lamp. तो Incandescent lamp जो होते हैं उनमें जो फिलामेंट का प्रयोग किया जाता है उसी से संबंधित ये टॉपिक है कि fitting required for filament lamp. तो Filament lamp के लिए फिटिंग की क्या-क्या रिक्वायर्ड होती है, यही आपको इस टॉपिक में समझना है। तो अकॉर्डिंग टू Syllabus आपका यही टॉपिक है। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं fitting required of for filament lamp. ये जो शब्द है फिलामेंट, इसका क्या मतलब है, तो आप लोगों ने कभी न कभी फिलामेंट वर्ड जरूर सुना होगा। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक है fitting required for filament lamp. तो देखिए, आप लोगों ने विद्युत बल्ब देखा होगा, उस बल्ब में स्प्रिंग की तरह एक तार होती है और वही तार जब वो, जब उस तार को हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक सप्लाई देते हैं, तो वह तार क्या होती है, गर्म हो जाती है और प्रकाश उत्पन्न करता है। इसी वायर को ही क्या बोलते हैं, फिलामेंट कहा जाता है। तो इस फिलामेंट को जब हम विद्युत सप्लाई देते हैं तो यह हीट होकर, गर्म होकर हमको प्रकाश उत्पन्न करता है। कहने का मतलब जो फिलामेंट होता है, यह जो होता है एक पतले तार का क्या होता है, कॉइल होता है। पतले तार का कॉइल होता है, इसी को बोलते हैं filament. A thin coil of wire called the filament. कहने का मतलब वायर का एक पतले तार का जो कॉइल होता है उसी को बोला जाता है फिलामेंट। तो fitting required for filament lamp का मतलब होता है, इस जो टॉपिक है आपका, इसमें आपको पढ़ना है कि जो Filament lamp होता है या फिर कहें कि जो Incandescent lamp होता है, उसमें जो फिलामेंट होता है उसका, उसमें कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है और कौन सा मटेरियल नहीं यूज किया जाता है, इन सब के बारे में पढ़ना है। और फिर जिस मटेरियल का यूज किया जाता है उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं और Filament lamp में किस किस टाइप के फिलामेंट का यूज़ किया जाता है। तो यही सब टॉपिक आपको इस वीडियो में पढ़ना, इस वीडियो में आपको बताएंगे और यही आपका टॉपिक भी है। तो देखिए, फिलामेंट बनाने के लिए आप लोगों ने सुना होगा कि फिलामेंट के लिए हम टंगस्टन का प्रयोग करते हैं। और टंगस्टन का प्रयोग क्यों करते हैं, क्योंकि टंगस्टन जो है उसका गलनांक जो होता है 3140 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और जबकि फिलामेंट को चमकने के लिए, मतलब फिलामेंट को प्रकाश उत्पन्न करने के लिए 2700 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की ज़रूरत होती है। और आप लोगों ने देखा होगा जो फिलामेंट होता है वह मतलब कि एनक्लोज होता है। कहने का मतलब जो फिलामेंट होता है वह कांच के बल्ब के अंदर रखा जाता है और इसलिए रखा जाता है ताकि जो फिलामेंट है खूब हीट होकर वह वायुमंडलीय ऑक्सीजन तक न पहुंच पाए, और इस अगर वायुमंडलीय ऑक्सीजन तक पहुंच जाता है तो इससे क्रिया करके वह फिलामेंट को जला देगा। तो फिलामेंट को कांच के बल्ब के अंदर इसलिए हम रखते हैं ताकि फिलामेंट गर्म होकर वायुमंडलीय ऑक्सीजन तक न पहुंच पाए और इस तरह क्रिया करके फिलामेंट को जला न सके।
तो यह चीज़ बहुत ज़्यादा पॉपुलर है कि जो incandescent lamp होता है या विद्युत बल्ब होता है उसमें टंगस्टन का ही प्रयोग किया जाता है, मतलब टंगस्टन पदार्थ का उपयोग किया जाता है फिलामेंट के लिए। लेकिन ऐसा नहीं है। Incandescent lamp जो होता है, आपको बता चुके हैं incandescent का मतलब क्या होता है। Incandescent का मतलब होता है जब हम किसी मतलब कि जब कोई ऑब्जेक्ट या जब कोई वस्तु हीट होकर हमको इलेक्ट्रिक मतलब हीट इलेक्ट्रिक सप्लाई देने पर हीट होकर लाइट प्रोड्यूस करता है तो उसको बोलते हैं incandescent. तो देखिए incandescent lamp जो होता है उनमें टंगस्टन के अलावा भी कई पदार्थों का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि कार्बन, ऑस्मियम, टैंटलम। ये टंगस्टन के अलावा इन पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। तो अब हम जो ये पदार्थ हैं कार्बन, ऑस्मियम और टैंटलम, इनके बारे में एक एक करके डिटेल में देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कार्बन के बारे में। कार्बन का भी फिलामेंट के रूप में उपयोग किया जाता है। देखिए सबसे पहले जो है कार्बन को ही फिलामेंट के रूप में उपयोग करते थे, लेकिन यह बहुत अच्छा नहीं था, इसलिए इसको हटाकर टंगस्टन का प्रयोग किया जाने लगा। तो कार्बन का सबसे पहले जब incandescent lamp बनाया गया तो सबसे पहले कार्बन को ही फिलामेंट के रूप में उपयोग किया जा गया था। लेकिन अब इसका फिलामेंट का मतलब कि अब जो है कार्बन का प्रयोग फिलामेंट के रूप में नहीं करते हैं, इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि इसका जो टेम्परेचर होता है वह 1800 डिग्री सेल्सियस से ऊपर इसको हम उपयोग नहीं कर सकते हैं। अगर इससे अधिक टेम्परेचर होता है तो यह क्या होता है, जो आपका जो आपका incandescent lamp जो बल्ब होता है, incandescent lamp को हम नॉर्मली बल्ब भी कहते हैं। तो चूँकि इसका टेम्परेचर जो होता है 1800 डिग्री सेल्सियस होता है, इसके ऊपर इसको हम नहीं प्रयोग कर सकते हैं। तो यह क्या करता है, जब अगर टेम्परेचर इसका जब अधिक हो जाता है तो जो वह lamp होता है, मतलब कि जो आपका बल्ब होता है, उसका शीशा को यह काला कर देता है, मतलब कि फिलामेंट का जो फिलामेंट होता है वो जल जाता है। तो क्या होता है, इसलिए फिलामेंट पदार्थ के रूप में कार्बन का प्रयोग नहीं किया जाता है। अब देखिए आपका जो अगला है ऑस्मियम। तो ओस्मियम का जो टेम्परेचर होता है, उसका जो टेम्परेचर होता है कार्बन के टेम्परेचर से ज़्यादा होता है और इसका टेम्परेचर होता है 2650 डिग्री सेल्टिक्स डिग्री सेल्सियस। तो इसका टेम्परेचर जो होता है ज़्यादा होता है, लेकिन यह कार्बन की तरह वाष्पित नहीं होता है। क्योंकि ओस्मियम जो होता है यह बहुत महंगा और बहुत मुश्किल से मिलने वाला पदार्थ होता है, इसलिए ओस्मियम का प्रयोग नहीं किया जाता है। और अगला है आपका टैंटलम। जो टैंटलम होता है इसका गलनांक भी क्या, मेल्टिंग पॉइंट जो होता है कार्बन से इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है कम होता है, लेकिन इसका भी इसकी जो एफिशिएंसी होती है, मतलब अगर अगर हम जो आपका incandescent lamp होता है अगर टैंटलम मटेरियल का यूज़ करेंगे उसमें फिलामेंट के लिए तो इसकी एफिशिएंसी जो होती है वो कम होती है, इसलिए टैंटलम का भी प्रयोग नहीं किया जाता है। अब बात करते हैं टंगस्टन का ही प्रयोग filament lamp के लिए क्यों किया जाता है।
देखिए, जो टंगस्टन होता है इसकी बहुत सारी विशेषताएं होती हैं, इसलिए टंगस्टन का प्रयोग ही जो होता है Incandescent lamp या Filament lamp के लिए किया जाता है। टंगस्टन जो होता है इसका सबसे पहली बात यह होता है कि इसका मेल्टिंग पॉइंट मतलब गलनांक जो होता है वह बहुत ज़्यादा होता है, मतलब लगभग चौंतीस सौ से पैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड डिग्री सेल्सियस के निकट होता है टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट। और इसका जो वाष्पीकरण होता है वह नगण्य होता है, मतलब जीरो होता है। वाष्पीकरण का मतलब है, जैसे कि हमने आपको अभी बताया कि कार्बन का जो सबसे कम टेम्परेचर होता है अठारह सौ डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो जो टंगस्टन होता है इसका वाष्पीकरण होता ही नहीं है। जैसे कार्बन क्या है, कार्बन को अगर 1800 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर अगर इसका टेम्परेचर होता है तो कार्बन फिलामेंट जो होता है वो वाष्पित होकर जो आपका बल्ब होता है उसको काला कर देता है। लेकिन यह जो टंगस्टन होता है यह इसका वाष्पीकरण नहीं होता है। और जो टंगस्टन का मटेरियल होता है, इसका जो फिलामेंट बनाया जाता है, इसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो होता है काफ़ी अच्छा होता है। अगर जो आपका टंगस्टन का जो फिलामेंट होगा, अगर उसका पतला वायर भी होता है तो वह सामान्य झटके को क्या करते हैं, सहन कर सकता है। कहने का मतलब जो आपका इलेक्ट्रिक बल्ब होता है, अगर उसको हाथ से ऐसे मतलब कि हाथ से उसको मूव कराते हैं तो झटके लगने पर जो फिलामेंट होता है वो टूट भी सकता है। लेकिन जो टंगस्टन होता है इसका मटेरियल स्ट्रेंथ जो होता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो होता है काफ़ी अच्छा होता है, इसलिए क्या करता है यह अगर कोई झटका भी लगता है इसको तो यह सहन कर सकता है। इसकी और एक विशेषता है कि इसकी जो एफिशिएंसी होती है वो आठ से दस ल्यूमेन पर वाट होती है, तो इसकी एफिशिएंसी भी अन्य पदार्थों की अपेक्षा काफ़ी अच्छा होता है। तो अब बात करते हैं कि जो आपका फिलामेंट होता है, Filament lamp या Incandescent lamp. देखिए Filament lamp और Incandescent lamp दोनों एक ही चीज़ है। तो Incandescent lamp में फिलामेंट का प्रयोग किया जाता है और फिलामेंट के लिए कौन-कौन से मटेरियल का प्रयोग किया जाता है इसमें यहाँ पर आपको पढ़ना था। तो अब देखते हैं कि फिलामेंट के लिए किस टाइप का lamp का हमको किस टाइप का फिलामेंट यूज़ करना होता है। जैसे अगर कभी क्या होता है, हमको अगर ज़्यादा प्रकाश की ज़रूरत होती है तो हमको आप सोच सकते हैं जो आपका इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उसमें देखिए छोटा सा फिलामेंट लगा होता है, उसकी ज़्यादातर लंबाई ज़्यादा लंबाई नहीं होती है। लेकिन अगर हमको प्रकाश ज़्यादा चाहिए तो आप सोच सकते हैं कि हम फिलामेंट की लंबाई या फिलामेंट को बढ़ाकर क्या ज़्यादा प्रकाश उत्पन्न कर सकते हैं। तो यही आपको यहाँ पर पढ़ेंगे जो फिलामेंट के टाइप्स होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है सिंगल वायर फिलामेंट, एक होता है सिंगल कॉइल्ड फिलामेंट और एक होता है कॉइल्ड कॉइल फिलामेंट्स। जैसे कि हमको कम प्रकाश चाहिए होता है तो हम नॉर्मली सिंगल वायर का प्रयोग करते हैं। तो देखिए अब बात करते हैं बारी बारी से एक एक को देखते हैं। सबसे पहला है जो आपका सिंगल वायर फिलामेंट। जो सिंगल वायर फिलामेंट होता है इसका उपयोग हम छोटे लैंपों में करते हैं, मतलब कि जहाँ पर ज़्यादा रोशनी की आवश्यकता नहीं होती, जो छोटे lamp होते हैं उनमें हम सिंगल वायर Filament का प्रयोग करते हैं। सिंगल वायर Filament को आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस का जैसे सिंबल बनाते हैं आप, कुछ इस प्रकार से दिखता है और इसको हम स्ट्रेट वायर Filament भी कहते हैं। अब जो दूसरा है आपका वो है सिंगल कॉइल्ड Filament. तो जो सिंगल कॉइल्ड Filament होता है इसका उपयोग हम 25 वाट तक के वैक्यूम lamp जो होते हैं इसमें करते हैं। अब क्या होता है इसका lamp, ये जो सिंगल कॉइल्ड Filament है आप देख सकते हैं कॉइल के रूप में इसको क्या किया गया है, लपेटा गया है कॉइल के रूप में। जैसे कि आप इंडक्टर देखते हैं, इंडक्टर का जो सिंबल होता है कुछ इस प्रकार से इसका सिंबल यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो जो सिंगल कॉइल्ड Filament होता है इसका उपयोग हम बड़े साइज के जो lamp होते हैं उसमें करते हैं और इसकी एफिशिएंसी जो होती है 9 लूमेन से 11 लूमेन तक बढ़ जाती है सिंगल वायर Filament की अपेक्षा। अब तीसरा है आपका कॉइल्ड कॉइल Filament. तो जो कॉइल्ड कॉइल Filament होता है ये अगर हमको ज़्यादा प्रकाश की आवश्यकता होती है तो हम कॉइल्ड कॉइल Filament का यूज़ करते हैं। कॉइल्ड कॉइल Filament देख सकते हैं, एक कॉइल, एक तो कॉइल होता ही है, उसके ऊपर भी कॉइल होता है। तो इसका उपयोग जो होता है हम 25 वाट से लेकर 300 वाट तक के गैस भरे हुए लैंपों में करते हैं। और ये जो Filament होते हैं इसमें हीट लॉस, मतलब कि जो हीट के रूप में जो लॉसेस होते हैं वो हीट के लॉसेज जो होते हैं वो कम होते, कम होते हैं। तो हमने बताया अभी कि अगर ज़्यादा प्रकाश की आवश्यकता होती है, अगर कम स्थान में, कम स्थान में ज़्यादा प्रकाश, तो हम कॉइल्ड कॉइल Filament का प्रयोग करते हैं, क्योंकि एक तो कॉइल होता है उसके ऊपर से कॉइल्ड रहता है। तो आप सोच सकते हैं कि कॉइल्ड की लंबाई तो ज़्यादा होती है लेकिन वह कम स्पेस में होता है। तो यह अन्य Filament जो आपका सिंगल कॉइल्ड Filament या सिंगल वायर Filament हो गया, उनकी अपेक्षा ये कम स्थान घेरते हैं। तो इनका प्रयोग जो होता है मीडियम साइज के lamp में होता है और इसे डबल कॉइल Filament या कॉइल्ड कॉइल Filament कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो टॉपिक है fitting required for filament lamp, इसमें आप लोग ये चीज़ हमेशा याद करके चलिए कि अगर हमको ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस करना है तो हम Filament के साइज़ को इंक्रीज़ करते हैं। कहने का मतलब अगर हमको ज़्यादा लाइट चाहिए तो हम Filament के साइज़ को इंक्रीज़ करते हैं, लेकिन अगर आपको कम स्पेस में ही, मतलब छोटे से जगह में ही, मतलब कि जब हमको छोट कम स्पेस में ही Filament के साइज़ को अगर बढ़ाना होता है, जैसे कि आप समझ सकते हैं इतना ही, इतना ही आपको स्पेस मिला है, इतने में ही आपको Filament के साइज़ को बढ़ाना है, तो हम क्या करेंगे, इसके लिए हम कॉइल्ड कॉइल Filament का यूज करेंगे। कैसे, जैसे आपको जगह इतना ही तो हम ऐसे करके यहाँ पे कॉइल्ड, एक तो कॉइल्ड Filament होगा, इसी के ऊपर कॉइल्ड कॉइल है तो दो बार होगा। तो अगर हमको कम स्पेस में जब Filament के साइज़ को इंक्रीज़ करना होता है तो वहाँ पर हम लोग कॉइल्ड कॉइल Filament का यूज़ करते हैं। अब हम देख लेते हैं जो Filament का हम यूज़ करेंगे, जैसे कि अपने अभी हमने आपको बताया कि कार्बन, ऑस्मियम, टैंटलम, तो इन सब मटेरियल्स का यूज़ किया जाता है। तो हम कैसे जानेंगे कि Filament के लिए कौन सा मटेरियल अच्छा है, कौन सा मटेरियल का प्रयोग करना बेस्ट रहेगा। तो अब हम देखते हैं जो Filament मटेरियल प्रयोग किए जाते हैं उनमें कौन-कौन से प्रॉपर्टीज़ होना चाहिए।
तो जो Filament lamp या फिर incandescent lamp होते हैं, उसमें जिस मटेरियल का फिलामेंट बनाया जाता है उसमें कौन-कौन से आवश्यक गुण होने चाहिए। तो सबसे पहला देखिए इसमें इसकी प्रॉपर्टीज़ है कि इसका रजिस्टिविटी मतलब प्रतिरोधकता इसकी उच्च होनी चाहिए, इसका मेल्टिंग पॉइंट भी ज़्यादा होना चाहिए, उच्च गलनांक वाला होना चाहिए जैसा कि टंगस्टन में होता है। और इसका जो लाइफ होना चाहिए मतलब कि लंबा जीवन काल इसका होना चाहिए। और ये डक्टाइल मतलब कि प-, इसमें तन्य, तन्यता की क्षमता हो, इसको बोलते हैं डक्टाइल। तो इसको पदार्थ को जो भी मटेरियल हम यूज़ करेंगे इसमें वो डक्टाइल होना चाहिए। और अगला है आपका कि जो यह ऑक्सीकरण इसका नहीं होना, जैसे वायुमंडलीय अगर प्रभाव में आता है तो ऑक्सीकरण होने लगता है, इसलिए हम इसमें इनर्ट गैस का यूज़ करते हैं। तो जो भी मटेरियल उसमें हम यूज़ करते हैं फिलामेंट के लिए वह ऑक्सीकरण के प्रभाव से मुक्त होना चाहिए। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं एक फिलामेंट पदार्थ के लिए जो कि हम Filament lamp के लिए यूज़ करते हैं। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही आपको पढ़ना था कि fitting required for filament lamp, filament lamp के लिए कौन-कौन सा मटेरियल यूज़ किया जाता है, क्या प्रॉपर्टीज़ होना चाहिए, किस टाइप का मटेरियल होता है, किस टाइप का फिलामेंट होता है। तो अब हम अगले लेक्चर में देखेंगे mercury vapor lamp, जो कि Discharge lamp के अंतर्गत ही आपको उसको पढ़ना है। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।